नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूं Ashok Wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम द डायरेक्ट हिट। चुनाव का माहौल झारखंड और महाराष्ट्र में पीक पे है। उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा के उपचुनाव है, वहां भी माहौल गर्मा तो गया है, लेकिन ऐसा एक राज्य जो महाराष्ट्र से सटा हुआ है, वहां राजनीतिक सरगर्मियां इतनी तेज हो गई कि भाजपा को पसीना छूट गया। वहां सरकार कांग्रेस की है, भाजपा को यह चिंता नहीं कि उनकी सरकार गिरेगी, उन्हें चिंता यह है कि जो वहां होने जा रहा है, जो हो रहा है, उससे झारखंड और महाराष्ट्र के चुनाव के नतीजों पे कोई फर्क न पड़े। और वो ये हो रहा है कि भाजपा जिसके लिए जानी जाती है 2014 से लेके आज तक कि दूसरे राजनीतिक दलों को तोड़ना, दूसरे राजनीतिक दलों को फोड़ना, विधायकों को उठाना, उन्हें कहीं दूसरे जगह पे ले जाके बहुत सारे प्रलोभन देना, एजेंसियों का उपयोग जो दुरुपयोग होता है वो सारे देश को पता है। 2014 से लेकर 24 तक करीब करीब ऐसी 12 सरकारें जो चुनाव जीत के आई थी वो या तो गिर गई हैं या सिमट गई हैं, सिर्फ इन्हीं हथकंडों की वजह से। कर्नाटक में तो बहुत अजीब हुआ था। कर्नाटक में जब सीतारामैया की जब वहाँ सरकार आई कांग्रेस की, और जब सरकार आई कांग्रेस की तो कांग्रेस ने समर्थन देकर देवगौड़ा जी को मुख्यमंत्री बनाया था। अब जब देवगौड़ा परिवार से कोई मुख्यमंत्री बना और कांग्रेस के समर्थन पे सरकार चल रही, ये बीजेपी के गले नहीं उतरी, तो फिर कांग्रेस के 10-12 लोगों को तोड़ा गया, उनके इस्तीफे से सरकार गिर गई। फिर बीजेपी ने सरकार बनाई और वो दो दस लोग जिन्होंने इस्तीफे दिए थे वह उपचुनाव हुए, उसमें से कुछ हारे कुछ जीते और फिर कर्नाटक की सरकार बीजेपी की चलती रही। उसके बाद फिर चुनाव हुए तो कांग्रेस ने फिर सत्ता हासिल की और इस बार गैप इतना ज़्यादा था कि 8-10 विधायक तोड़ने या उठा के ले जाने से सरकार गिरने का डर नहीं था। लेकिन इस बार थोड़ा रिवर्स हो रहा है। वहां पे वहां आज वहां लोकल टीवी पे एक भाजपा के विद्रोही विधायक st somashekhar ने ये दावा किया है कि भाजपा के 8 विधायक टूट के कांग्रेस में जा रहे हैं।
भाजपा के 8 विधायक कांग्रेस में जाने से कांग्रेस के सरकार के सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। भाजपा के विरोध में बैठे हुए जो 60 विधायक हैं उनके पास, उनमें भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन भाजपा के विधायक उनको छोड़ छोड़ के कांग्रेस में जा रहे हैं, इससे महाराष्ट्र और झारखंड के सेंटिमेंट में ज़रूर फर्क पड़ेगा, क्योंकि महाराष्ट्र और झारखंड में कांग्रेस नहीं इंडिया गठबंधन लड़ रही है, जिसका कांग्रेस एक मुख्य घटक है। क्या कहा सोमशेखर ने? ये यशवंतपुर के विधायक है और बीजेपी के एक बागी हैं। लोकसभा चुनाव के पहले से उनके तेवर बागी हैं। बीजेपी ने ना उनके ऊपर अनुशासनहीनता की कोई कार्रवाई की, लोकसभा में भी उन्होंने बीजेपी के उम्मीदवार के खिलाफ काम किया था और वो लगातार बीजेपी के ब-, ब-, तथाकथित केंद्र के एंटी इनकम्बेंसी के खिलाफ और केंद्रीय नेतृत्व और लोकल नेतृत्व के खिलाफ खूब आग उगलते हैं। उन्होंने कहा कि योगेश्वर जो थे, जो बीजेपी के एक कद्दावर नेता, जिन्होंने पहले भी बीजेपी की सरकार बनाने में अहम भूमिका निभाई थी, जब जब बीजेपी सत्ता में आई है योगेश्वर का योगदान रहा है। उस योगेश्वर को जिस हिसाब से पार्टी ने दरकिनार कर दिया, उससे एक बात समझ में आ गई कि एक दिल्ली नियंत्रित लॉबी ही कर्नाटक में भाजपा चलाना चाहती है। और भाजपा दिल्ली में ये दो गुजराती आने के पहले से भाजपा का एक अपना वजूद रहा है कर्नाटक में। कुशाभाऊ ठाकरे, इन्होंने स्वयं कर्नाटक का चार्ज उनके पास था और उन्होंने अथक, उनको कर्नाटक केसरी तक कहा जाता था, अथक मेहनत से वहां भाजपा को पनपाया है। वो दक्षिण का पहला राज्य था जहां भाजपा ने अपनी सरकार बनाई थी और उसी प्रवेश द्वार से भाजपा दक्षिण जाती थी। लेकिन 2014 के बाद भाजपा में जितना बदलाव आया उसके चलते दक्षिण में भी वो राज्य जो उनके पास था वो भी तकलीफ में आया। येदियुरप्पा एक ताकतवर नेता थे, लिंगायत कम्युनिटी के सर्वे सर्वा थे। सबसे पहले उनका खच्चीकरण करने का प्रयास किया। सबसे पहले उनको जबरिया कि आपके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप है, आप इस्तीफा दे दीजिए, उनको अलग किया गया। उन्होंने अलग पार्टी बनाई और पार्टी को अपनी हैसियत दिखा दी। फिर घूम फिर के उनके चरणों में आ गए। फिर येदियुरप्पा के सहारे सरकार बनाई और फिर येदियुरप्पा के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया क्योंकि उम्र हो गई है। फिर येदियुरप्पा को बाहर निकालने के बाद फिर येदियुरप्पा ने अपनी औकात दिखा दी और फिर बीजेपी जब हाशिए पे आ गई तो फिर येदियुरप्पा जी को उठा के पार्लियामेंट्री बोर्ड में लाया।
बीजेपी का ये जो फ्लिप फ्लॉप है दिल्ली वालों का कर्नाटक के साथ, उनने कर्नाटक के भारतीय जनता पार्टी के जो संगठन था कर्नाटक राज्य का, उसको नेस्तनाबूद कर दिया। और उसी के चलते s t somashekhar जैसे लोग खुल के बोलने लगे और योगेश्वर का दुख उनके बिल्कुल दिल में है। उन्हें आगे कहा कि जो 8 लोग आ रहे हैं उसमें 2 बेंगलोर के भी विधायक हैं। ऐसा बोल के उन्होंने गेसिंग छोड़ दिया, कौन हो सकते हैं, यदि हो सके तो s t somashekhar भी जा सकते हैं। और येल्लापुर के एक और विधायक है शिवराम हेब्बर, ये भी लगातार बगावती मूड में बने हुए हैं। और जब टी एस सोमशेखर को ये पूछा गया कि आपकी इस तेवर से आप जो लगातार कांग्रेस के नेताओं से मिलते हैं, क्या इससे ये नहीं होगा कि पार्टी आप पे अनुशासनहीन की कार्रवाई करेगी? उन्हें कहा कि जो हमारे नेता है अशोक, जो लगातार बोलते रहते हैं, उनकी कुछ वैल्यू नहीं है ना उनके शब्दों को कोई इतना इंपॉर्टेंस देने की ज़रूरत नहीं है। मैं एक विधायक हूँ, मेरा एक क्षेत्र है यशवंतपुर, यदि उसकी तरक्की करनी हो, उसमें कुछ समस्याएं हैं, उसमें कुछ काम करना हो, तो मुझे मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्रियों से लगातार मिलना होगा। और यदि मेरे मिलने पे पार्टी यदि ऐसी बेतुकी बातें करती है तो फिर पार्टी को मैं चैलेंज करता हूँ। ये जो बगावती तेवर है, इसने बीजेपी को हिला दिया। 8 विधायक बड़ा आंकड़ा होता है और यही 8 विधायक लगातार बीजेपी के लिए अब टेंशन का मामला हो गया है। आगे बात यह है कि जो भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व कर्नाटक में सत्ता जाने से बौखला गया और जिस हिसाब से कर्नाटक के बड़े-बड़े नेताओं के ऊपर कांग्रेस के, फिर वहीं ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स के प्रकोप हो रहे हैं, भ्रष्टाचार के मामले उजागर किए जा रहे हैं, भ्रष्टाचार के मामलों में जो ब-, बीजेपी की शासित प्रदेश में कई जगह चीज़ें लंबित रहती है, कई जगह कंप्लेंट आने के बाद भी गवर्नर कुछ नहीं देखते, लेकिन क्योंकि गवर्नर, गवर्नर तो अभी एक पार्टी के एजेंट के रूप में काम करते हैं, ये हमने पूरे प्रदे-, देश में देख लिया है, तो राज्यपाल ने अनुमति दी और सीतारामैया के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो गई। सीतारामैया के खिलाफ एफआईआर पे ये कंप्लेंट है कि उन्होंने जो mysuru डेवलपमेंट, अ, मुड़ा जो अथॉरिटी है उसका कहीं ना कहीं, अ, वहाँ सत्ता का उपयोग करके वहाँ ज़मीनों का आवंटन किया। कुछ ज़मीन यहाँ की ज़मीन वहाँ, वहाँ की ज़मीन वहाँ, बहुत सारा है। सीतारामैया अपने तरफ से, अ, म-, म-, क्लियरिफिकेशन दे चुके हैं, लेकिन मामला अभी कोर्ट के अधीन है।
वैसे ही जो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं खड़गे साहब, वो भी कर्नाटक से आते हैं, उनके भी परिवार पे प्लॉट का आवंटन का एक आरोप लगाया था। भाजपा विपक्ष के जब रहती है तो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव रहती है। मैं हमेशा कहता हूं कि देश के सभी राजनीतिक दलों ने विपक्ष कितना अग्रेसर रहता है, एग्रेसिव होता है, आक्रामक रहता है, ये भाजपा से सीखना चाहिए। जब भाजपा आक्रामक हो गया और जब भाजपा ने अपने एजेंसियों और केंद्रीय नेतृत्व के भरोसे पूरे कांग्रेस की इकाइयों को घेरने का प्रयास किया, तो कांग्रेस ने भी अपनी एक छोटी सी चाल चली 8 विधायकों को कॉर्नर करने की। यदि सोमशेखर की बात सही माने और यदि 8 विधायक महाराष्ट्र के चुनाव के बीच में, इस चुनाव की आपाधापी में यदि 8 विधायक इधर से उधर जाते हैं तो बीजेपी के लिए ये बहुत बड़ा डैमेज होगा कि वो अपनी पार्टी नहीं संभाल पाए और दूसरी जगह सरकार बनाने जा रहे हैं। बीजेपी जो दूसरों की पार्टी तोड़ती थी और अपने लोगों को अनुशासन में रखती थी, पार्टी विद द डिफरेंस कहते थे, चाल चरित्र चेहरे वाली पार्टी जो अनुशासन के लिए जानी जाती थी, जो एक बार पार्टी का मेंबर हो गया, बहुत मुश्किल है जो पार्टी तोड़ना। लेकिन ऐसा क्या हो गया कि गुजराती नेतृत्व दिल्ली में आने के बाद सभी राज्यों में बगावती तेवर देखने को मिलते हैं। वो हमने हरियाणा में देखे, वो हम महाराष्ट्र में देख रहे हैं, हमने हिमाचल में देखे, हर राज्य में बगावत के सुर उमड़ रहे हैं और कर्नाटक में तो कुछ ज़्यादा ही है। यदि 8 विधायक कब आते कब जाते ये तो समय बताएगा, लेकिन आज कम से कम सोमशेखर के इस दावे से भाजपा बुरी तरह से हिट हुई है। भाजपा का नुकसान कर्नाटक में क्या हो गया इसका तो आकलन बाद में करेगी इकाई, राज्य की इकाई, लेकिन इसका इम्पैक्ट इन दो चुनावी राज्यों में क्या होगा ये बहुत सोचने की बात है। इसी से भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व लगातार कर्नाटक की तरफ भी ध्यान दे रहा है, क्योंकि कहीं झारखंड और महाराष्ट्र करते करते कर्नाटक में इतना बड़ा डैमेज न हो जाए कि इन दोनों राज्यों में उसका इम्पैक्ट दिखाई दे। आज डायरेक्ट हिट में इतना ही, कल फिर आता हूं किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, देखते रहिएगा न्यूज़ लॉन्चर।